हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr f a khan, MPT neuro, और आज हम बात करने जा रहे हैं एक नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है Dengue fever. तो Dengue fever क्या होता है, इसके सिम्टम्स और लक्षण क्या होते हैं, और अगर कोई पेशेंट या किसी को घर पे भी हुआ है तो किस तरीके का बुखार आ रहा होगा, क्या क्या चेंजेस उसमें देखने को मिल रही होगी, इसको टेस्ट कराने के लिए हम लोग क्या क्या टेस्ट करा सकते हैं, और इसका बचाव जो कि इसका मेन है कि हम उसको बचाएं, और Platelets क्योंकि इसमें बहुत जल्दी डाउन होना शुरू हो जाती है तो Platelets का ध्यान दें और उसको किस तरीके से बढ़ाना है ये जानने की कोशिश करते हैं।
I'm finally facing it all, fearless.
तो Dengue होता कैसा है? Dengue होता है मच्छर के काटने से। एक खास तरह की प्रजाति होती है मच्छरों की जिसको बोलते हैं एडीज़ एजिप्टी। उसमें फीमेल जो होती है मॉस्किटो, वो किसी ह्यूमन बीइंग को काटती है और वही जो है इन्फेक्शन आपके अंदर इंसर्ट करती है। तो वो मच्छर आपको इंसर्ट करेगी, आपको काटेगी और आपके अंदर एक वायरस इंटर्ट कर देगी। जो इसका वायरस के कई वैरायटीज़ होती हैं, DENV के नाम से वायरस को जानते हैं। इनके भी DENV 1, 2, 3, 4 viruses होते हैं। ये एक व्यक्ति को अपने लाइफ स्टाइल में यानी जीवन काल में कई बार भी हो सकता है Dengue. तो ये भी जानना ज़रूरी है कि कितने टाइप के Dengue होते हैं। तो अगर ये फीमेल किसी आदमी को, ह्यूमन बीइंग को काटती है, किसी व्यक्ति को, तो वो इन्फेक्टेड हो जाता है और इन्फेक्टेड होने के बाद वो कुछ सिम्टम देगा। क्योंकि ये एक वायरल डिजीज़ है तो वायरल डिजीज़ एक अपने टाइम पीरियड पे जाती है। इसका मार्केट में कोई ऐसे एंटीवायरल मेडिसिन्स नहीं बनी है और न ही इसे मेडिसिन से रिकवर किया जाता है। हाँ, पेशेंट आते हैं, बहुत से सिम्टम्स देंगे कि आपके या बहुत से लोगों को ये सिम्टम्स मिलेगा कि उनको तेज़ बुखार हो रहा है, सर दर्द हो रहा है, उल्टी हो रही है। तो जो उसके सिम्टम्स या लक्षण मिलते हैं उसी के हिसाब से इनका इलाज किया जाता है। और इलाज जो होगा क्या कंडीशन है उसी के हिसाब से। बहुत बार Dengue के मरीज़ बहुत सीवियर कंडीशन में भी पहुंच जाते हैं कि अगर उनको इन्फेक्शन एकदम स्प्रेड होता रह रहा है, बढ़ता रह रहा है और आप रोकथाम या कंट्रोल नहीं करेंगे तो आपको इमरजेंसी की हालत में एडमिट भी होना पड़ेगा। तो आप अगर इनिशियल स्टेज में जान जाएंगे कि Dengue क्या है और इसको किस तरीके से बचें और आप अपने आप को 3 से 5 दिन में, 2 हफ्ते में बचा ले जाएंगे तो आप आसानी से रिकवर कर जाएंगे। और अगर नहीं कर पाएंगे तो आगे चल के परेशानी होगी। तो इसको भी देख लीजिए कि हम आपको स्टेप बाय स्टेप ये चीज़ें बताते हैं कि अगर मच्छर किसी को काटता है तो मोड ऑफ स्प्रेड इन्फेक्शन का क्या होता है, यानी कि किस तरीके से आपकी बॉडी में वो एंटर करेगा और एक आदमी से दूसरे आदमी में जाता है।
तो अब हम बात करते हैं मोड ऑफ इन्फेक्शन, यानी कि हमारा इन्फेक्शन जो है किस तरीके से फैल सकता है। तो इसके दो तरीके। पहला तरीका ये होगा कि अगर ह्यूमन टू मॉस्किटो, यानी कि ह्यूमन से मॉस्किटो में जा रहा है। दूसरा होता है मॉस्किटो टू ह्यूमन, यानी कि मॉस्किटो से ह्यूमन में आ रहा है। तो जो पहला वाला तरीका है कि ह्यूमन से मॉस्किटो में जा रहा है कि अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन होगा, उसको कोई मच्छर ने काटा और काटने के बाद वो दूसरे अच्छे इंसान जिसको Dengue नहीं है उसको काटेगा तो हो जाएगा। पहला ये है। और दूसरा ये है कि मॉस्किटो ही इन्फेक्टेड है तो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में वो आसानी से स्प्रेड करेगा इन्फेक्शन को। तो ये हो गया इसका मोड ऑफ इन्फेक्शन। अब हम बात करते हैं, इसको जान लेते हैं कि सिम्टम्स अगर किसी पेशेंट में, किसी आसपास के अपने आप के लोगों में अगर हो जाता है Dengue तो क्या क्या सिम्टम देंगे। तो इसको देखने के लिए ये समझते हैं कि सिम्टम्स क्या क्या आएंगे। तो पहला सिम्टम्स ये दो तरीके के सिम्टम्स आएंगे। पहला आएगा कि इनिशियल सिम्टम, दूसरा आएगा क्रिटिकल सिम्टम, क्योंकि इसमें सीवियर बहुत कंडीशन बढ़ जाती है। तो इनिशियल सिम्टम तो ये आएगा कि पेशेंट जब भी आएगा तो उसको 103 से 104 डिग्री का बुखार होगा, तेज़ बुखार होगा, और ये मॉर्निंग में भी हो सकता है, इवनिंग में भी होगा, बट इसका जो टेम्परेचर होगा वो 103 से 104 डिग्री तक की जाएगा। इसके साथ सर में वो दर्द बताएगा, दोनों आंखों के पीछे के हिस्से में दर्द बताएगा, ऐसा लगेगा कि उसको उल्टी हो जाएगी, यानी नोजिएटिक होगा, प्लस वोमिटिंग भी आपको देखने की मिल सकती है, कमज़ोरी होगी, कुछ अच्छा नहीं लगेगा। ये इसके इनिशियल सिम्टम है जो कि 3 से 5 दिन के डे में मिलेंगे। दूसरा आता है क्रिटिकल कंडीशन। क्रिटिकल कंडीशन क्यों होती है? क्योंकि इसमें Platelets बहुत जल्दी डाउन होते हैं। स्टार्टिंग में भी अगर हम ब्लड टेस्ट कराएंगे तो हमें देखने को मिलेगा कि धीरे धीरे ब्लड जो Platelets हैं हमारी वो धीरे धीरे डाउन हो रही हैं। इस बुखार को यानी कि Dengue को हड्डी तोड़ बुखार के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसमें मांसपेशियों में बहुत दर्द होता है, छोटे छोटे जॉइंट्स में स्मॉल जो होती हैं उनमें दर्द होगा, बुखार तेज़ होगा और ऐसे लगेगा कि उसकी हड्डी टूट गई हो, फ्रैक्चर हो गया हो। तो इसको हड्डी तोड़ बुखार के नाम से भी जाना जाता है। अब इसको जानने के लिए हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, तो चलिए वो बात करते हैं। तो जानने के लिए पहले हम लोग इन्वेस्टिगेट करते हैं ब्लड टेस्ट। ब्लड टेस्ट में हम सीबीसी कराते हैं, Platelets कराते हैं, हीमोग्लोबिन कराते हैं। हमें हीमोग्लोबिन की मात्रा देखने को कम मिल सकती है, प्लस Platelets अगर देखते हैं तो Platelets भी हमें डाउन देखने को मिलेंगे। उससे ये पता चलता है कि हाँ इनको Dengue का है। प्लस Dengue के लिए एलाइजा टेस्ट होता है जिसमें कि आईजीजी और आईजीएम टेस्ट कराते हैं, जिसमें पॉजिटिव आ गया तो आपका dengue fever है। इसके अलावा NSI dengue antigen test कराते हैं, जिससे ये कंफर्म हो जाता है कि इसको Dengue टेस्ट है। अब बात करते हैं इसका मैनेजमेंट कैसे किया जाए या इसका इलाज किया जाए, तो उसको भी चलिए समझ लेते हैं। अगर कोई बंदा पेशेंट आपके आसपास है, उसको लगता है कि Dengue है और पॉजिटिव भी आ रहा है, Platelets डाउन हो रहे हैं, तो इसका इलाज जो है सिम्टोमेटिक होगा।
इसकी कोई मेडिसिन नहीं है जैसा कि हमने आपको पहले बताया है, बट इसका इलाज जो है सिम्टोमेटिक चलेगा। अगर उसको फीवर तेज़ आ रहा है, बदन में दर्द हो रही है, मांसपेशियों में दर्द हो रही है, स्मॉल जॉइंट्स में पेन हो रहा है, सूजन है, तो उसको आप पैरासीटामोल या एंटीपायरेटिक मेडिसिन चला सकते हैं। वैसे बेहतर यही होगा कि आप अपने डॉक्टर के पास जाएं, उनसे कंसल्ट करें, उनसे पूछें, वो आपका पूरा चेकअप करेंगे, आपकी कंडीशन देखेंगे, वो आपको उसके डोजेस के बारे में भी बताएंगे। बेहतर तो वही होगा, लेकिन हम आपको कुछ कॉमन चीज़ें बता दे रहे हैं, वो आप अपना घर पे भी कर सकते हैं। तो दर्द ज़्यादा हो रहा है तो आप एंटीपायरेटिक पैरासीटामोल नाम की टैबलेट आती है, उसको यूज़ करते हैं। वोमिटिंग हो रही है या लग रहा है इनकी नोजिया हो रही है तो एंटी वोमिटिंग मेडिसिन है मार्केट में, वो आप ले सकते हैं। प्लस इसका मैनेजमेंट जो है वो ज़्यादा मायने रखता है कि आप मैनेजमेंट क्या क्या कर रहे हैं। तो ये कॉमन चीज़ तो आपकी हो गई कि आपने सिम्टम आ रहा है उसकी मैनेजमेंट कर लिए। Platelets डाउन हो रहा है तो उस Platelets को आपको कम नहीं होने देना है, वो आपका मेन होना चाहिए टारगेट कि Platelets कम ना हो और अपने आप को बचाना है, प्रिवेंशन करना है हर चीज़ से। तो हम ये जान लेते हैं कि अपने घर में या घरेलू उपचार हम क्या क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर कोई भी मरीज़ है, कोई भी बंदा है आपके घर का है, आसपास है, तो उसको आप क्या कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो पहली चीज़ है कि आप उसको डिहाइड्रेटेड मत होने दीजिए, उसको हाइड्रेटेड होना ज़रूरी है, यानी पानी खूब पिलाइए। पानी जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप उसको देंगे, इन्फेक्शन उतना रिड्यूस होने के चांसेस बढ़ेंगे। पानी में आप उसको नारियल पानी दीजिए, वो भी मॉर्निंग में दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा है। प्लस बॉयल करके ही वाटर देना है और क्वांटिटी आपको 4 से 5 लीटर जितना मैक्सिमम आप उसको दे पाएँ पानी ज़रूर देना है। दूसरा काम करना है कि कमज़ोरी ना होने दें। कमज़ोरी ना होने देने के लिए आपको उसको रेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। अगर वो रेस्ट नहीं करेगा और छोटे मोटे अपने काम करेगा तो उसके रेस्ट नहीं मिलेगा और उसको थकान और कमज़ोरी ज़्यादा बढ़ने लगेंगी। तो दूसरी चीज़ है आपको रेस्ट या कमज़ोरी ना होने देना। उसके बाद तीसरा आता है कि अपने लीवर का ख्याल रखेंगे, क्योंकि इसमें डाइजेशन वीक हो जाता है। तो डाइजेशन वीक होगा तो आप जितने भी फैट चीज़ें ले रहे हैं या तला भुना ये जो चीज़ें ले रहे हैं, मिर्च मसाला, इसको अवॉइड कर देंगे, इसको मिनिमम से मिनिमम कर देंगे या बंद कर देंगे। बिल्कुल बॉयल्ड खाना लेंगे जिससे कि आपके लीवर पे किसी तरीके का प्रेशर ना पड़े और आप हर चीज़ ईजिली डाइजेस्ट कर सके। इसके बाद आता है कि ताकत बढ़ाना है। ताकत किस तरीके से बढ़ाएंगे? आप फलों और हरी सब्जियों का इस्तेमाल करें। फ्रूट्स जो होना चाहिए प्रॉपर वॉश करके अच्छे से, फिर आप उसको कट करके यूज़ कर सकते हैं, जूस बना सकते हैं। फल में क्या क्या ले सकते हैं? सबसे अच्छा है कीवी, अनार, चुकंदर, संतरा, इसका जूस बना के आप ले सकते हैं, जिससे आपको एनर्जी तो मिलेगी मिलेगी, प्लस आपसे फाइट मैकेनिज्म भी अच्छा काम करेगा। इसके बाद करते हैं कि एंटी बैक्टीरियल आपको चीज़ें लेनी है, क्योंकि इसमें बैक्टीरिया के इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाता है। तो कुछ जो घर में आपको चीज़ें हैं जैसे तुलसी है, अदरक है, काली मिर्च है, दूध है, इन सबको आप अपने रूटीन में यूज़ कीजिए और इनकी क्वांटिटी आप मैनेज कर लीजिए कि किस तरीके से लेना है। सुबह से शाम 2 बार काढ़ा बना के आपको पीना है या आपको ऐसे किसी में मिक्स करके इसको इस्तेमाल करना। मेन इसमें होता है कि Platelets Platelets बहुत ज़्यादा जल्दी डाउन होना शुरू हो जाते हैं, तो Platelets कैसे बढ़ाएं, तो हमारी एक शॉर्ट वीडियो इस पे बनी हुई है कि Platelets को तेज़ी से कैसे बढ़ाते हैं, उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहे हैं, वो आप जाके वहाँ पर दे सकते हैं, जिसमें हमने गिलोय के पपीते का बारे में बताया हुआ है और इसके साथ क्या क्या और चीज़ें ऐड कर सकते हैं वो बताया हुआ है। प्लस इसके साथ आपको प्रिवेंशन करना बहुत ज़रूरी है, तो अपने आसपास की जो जगह है उसको साफ़ सुथरा रखिए और पानी कहीं पर भी इकट्ठा नहीं होने दीजिए। ये इसमें जो पुराने पानी में मच्छर अंडे नहीं देते हैं, नए पानी यानी 3 से 4 दिन का जो पानी होता है उसी में देते हैं। तो कोशिश ये करिए कि गमले में, कूलरों में जो आपके पानी भरा हो उसको साफ़ रखें। नेट का इस्तेमाल करें, मॉस्किटो नेट बहुत अवेलेबल है मार्केट में, सोने के लिए आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। घर में आप आसपास जो है जगह साफ़ सुथरी रखें जिससे मच्छर आए ही ना। प्लस आपको ये देखना ये ज़रूरी है कि ये मच्छर जो होता है इसकी जो टेंडेंसी है, यानी कि सूरज उगने के 2 घंटे के बाद से और शाम को सूरज ढलने से 2 घंटे के पहले से, ये दिन ही में ज़्यादा सक्रिय रहते हैं, जो काटते हैं कट और काट के ही इन्फेक्शन फैलाते हैं। तो आपको इस समय में ज़्यादा बचने की ज़रूरत है। अंधेरे में भी जहाँ पर लाइटिंग ज़्यादा होगी वहाँ पर ये मच्छर सक्रिय रहेंगे। तो ये क्योंकि मच्छर की बीमारी है तो आपको मच्छर से ही बचना है। ध्यान देने वाली ये भी बात है कि अगर किसी को Dengue हुआ है तो ये नहीं कि एक आदमी को हुआ है तो दूसरे आदमी को उससे फैल जाएगा, क्योंकि ये मच्छर के काटने की वजह से होता है, तो ये मच्छर से ही इसकी बीमारी फैलती है। तो साफ़ रहिए, सुरक्षित रहिए। अगर आप इन सब चीज़ों को ध्यान देंगे तो आप ठीक तो होंगे होंगे, प्लस आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए ख़त्म करते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक कि आप बने रहिए। Thank you.